हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम राजा कनौजिया है और आप मेरे YouTube channel M121GK देख रहे हैं। अगर आप पारामेडिकल में ड्रेसर का कोर्स करना चाहते हैं तो मैं आपको बताने वाला हूं कि ड्रेसर का कोर्स जो है सी एम डी उसको बोलते हैं शॉर्ट नेम में, सी एम डी ड्रेसर परिधापक, परिधापक उसको बोला जाता है। यह कोर्स करना चाहते हैं, पैरामेडिकल के अंतर्गत आती है, तो आपको क्या करना होगा, यह कोर्स क्या है, यह कोर्स के लिए योग्यताएं क्या है, क्या करना होगा, सरकारी कॉलेज से करेंगे तो कितना फीस लगेगा, प्राइवेट कॉलेज से करेंगे तो कितना फीस लगेगा, और कितना मार्क्स चाहिए, कौन सी एग्ज़ाम पास करना होगा, और क्या है कि मतलब फीस इसका क्या है, और ये कोर्स करने के बाद कितना का मेरा कैरियर स्कोप क्या है। और मैं बताने वाला हूँ कि इसमें जो है सो सैलरी कितना मिलेगा, क्या मेरा भविष्य उज्जवल हो पाएगा या नहीं हो पाएगा। तो यह वीडियो शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा। देखिए, ड्रेसर कोर्स पैरामेडिकल के अंतर्गत आता है बिहार प्रदेश में। यह मैं जो भी बताऊंगा वो बिहार प्रदेश के सापेक्ष में बताऊंगा। अगर आप बिहार के निवासी हैं और ड्रेसर कोर्स के बारे में जानना चाहते हैं तो यह वीडियो शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा। देखिए, बिहार पॉलिटेक्निक का एग्जाम होता है बिहार सरकार का, उसके अंतर्गत ड्रेसर कोर्स होता है, एक ड्रेसर कोर्स होता है। तो जैसे भी विद्यार्थी लोग दसवीं पास करते हैं तो उसके मन में बहुत सारे विचार आते हैं कि क्या मैं कोई ऐसा दसवीं के पास कोई कोर्स है जो पैरामेडिकल कोर्स है वो मैं कर लूँ और तुरंत मैं जो है सो कोई भी काम करने लगूँ, कमाने लगूँ और मेरा जो है सो कैरियर अच्छा हो जाए। तो हाँ, एक यस है, ड्रेसर एक कोर्स है जो आप दसवीं के पास, दसवीं जैसे पास कीजिएगा तो वह आप करने के इच्छुक हो जाएगा। हाँ, लेकिन आपका परसेंटेज होनी है, दसवीं में आप जनरल कास्ट से हैं तो पचास परसेंट आपका मार्क्स होना चाहिए, और O B C, S C, S T हैं तो forty, forty five percent marks होना चाहिए, और इंग्लिश सब्जेक्ट से पास होना चाहिए, इंग्लिश होना चाहिए तो ही आपका हो जाएगा। या दसवीं से रिलेटेड कोई जो सापेक्ष में जो दसवीं क्लास का सर्टिफिकेट है तो भी आप ड्रेसर का कोर्स कर सकते हैं। इसके लिए एज है पंद्रह से लेकर तीस वर्ष। अगर पंद्रह साल के एज है सबसे कम तो आप एडमिशन ले सकते हैं, और अधिकतम तीस वर्ष है, जो तीन साल, पाँच साल, दस साल के लिए जो छूट है वो इसमें लागू है। यह जो है एक साल का कोर्स है, यानी दसवीं कीजिए, एक साल के बाद इस कोर्स कीजिए और बस कमाना स्टार्ट कर दीजिए। बहुत अच्छा कोर्स है। ये दो तरह से एडमिशन होता है, एक सरकारी एडमिशन होता है, एक प्राइवेट एडमिशन होता है। सरकारी एडमिशन के लिए आपको कॉम्पिटिटिव एग्जाम क्वालिफाई करना होगा, उसके बाद आपका रिजल्ट आएगा तो एडमिशन होगा। तो सरकारी का फीस जो है बीस से तीस हज़ार रुपये होगा। बीस से तीस हज़ार रुपये में आप यह कोर्स कर लीजिएगा, पैरामेडिकल कोर्स, ड्रेसर का कोर्स, सी एम डी का कोर्स। और प्राइवेट में यही फीस है, पचास से अस्सी हज़ार रुपये लगेंगे, कॉलेज के ऊपर निर्भर है जितना आपसे चार्ज कर ले। और इसमें काम क्या होता है कि देखिए, हॉस्पिटल में आपको काम मिल जाएगा, और जो भी सरकारी वैकेंसी है उसमें वैकेंसी निकलता है ड्रेसर का, प्राइवेट हॉस्पिटल है उसमें वैकेंसी निकलता है, रेलवे का हॉस्पिटल है उसमें वैकेंसी निकलता है, नेवी का हॉस्पिटल है उसमें वैकेंसी निकलता है ड्रेसर का, तो उसमें आप अप्लाई कीजिएगा, आपका नौकरी हो जाएगा। फिर भी अगर आपको इस समय नहीं हो रहा है तो आप प्राइवेट किसी भी हॉस्पिटल में काम कीजिएगा तो पंद्रह हज़ार से बीस हज़ार में शुरुआत में आपको महीना देगा, और जैसे आपका अनुभव हो जाएगा दो साल तीन साल के बाद तो आपका जो है सो इसमें सैलरी बढ़ता जाता है। तो ये अच्छा है। मैं चाहूँगा कि आप सब सी एम डी ड्रेसर का कोर्स करें।